हम जानते हैं कि मालदीव में भारी गतिरोध के बावजूद राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू अपने भारत विरोधी रुख पर कायम हैं। सोमवार को मालदीव की संसद में भाषण के दौरान उन्होंने एक बार फिर से भारत के खिलाफ कई बयान दिए। उन्होंने कहा कि मालदीव की जनता ने उन्हें भारतीय सैनिकों को बाहर निकालने के लिए वोट दिया था। इसके अलावा मुइज्जू ने संसद में भारत पर निशाना साधते हुए कहा कि मालदीव किसी भी देश को हमारी संप्रभुता में हस्तक्षेप करने या उसे कमजोर करने की इजाजत नहीं देगा। इसके बाद हम दरअसल के बारे में बात करते हैं, जहां मुइज्जू खाली संसद में भाषण दे रहे थे और विपक्षी दलों ने उनके भारत विरोधी रुख के कारण भाषण का बहिष्कार किया था। सोमवार को जब मुइज्जू मालदीव की संसद पहुंचे तो ज्यादातर सीटें खाली थी। मुइज्जू जब भाषण दे रहे थे तब केवल 24 सांसद ही उपस्थित थे। फिर हम बात करते हैं कि मालदीव की संसद के कुल 56 सांसदों ने मुइज्जू के अभिभाषण का बहिष्कार किया और इनमें डेमोक्रेट के 13 सांसद और एमडीपी के 43 सांसद हैं। सुबह 9 बजे बैठक शुरू होने पर केवल 24 सांसद उपस्थित थे। यह मालदीव की संसद के इतिहास का सबसे बड़ा बहिष्कार है। आखिरी में हम बात करते हैं कि मुइज्जू ने संसद में अपने पहले भाषण के दौरान भारतीय सैनिकों की वापसी के अलावा मालदीव की सेना को मजबूत करने और चीन के साथ संबंधों का विस्तार का जिक्र किया। उन्होंने दावा किया कि मालदीव की सेना जल्द ही विशेष आर्थिक क्षेत्र में 24 घंटे गश्त करने की क्षमता हासिल कर लेगी। इस वीडियो में हमने मालदीव में चल रहे गतिरोध की विस्तार से चर्चा की है और मुइज्जू के बयानों को समझाया है। हम निश्चित रूप से यह जानना चाहेंगे कि इस गतिरोध का नतीजा क्या होता है और इसका भारत और चीन के संबंधों पर क्या प्रभाव होता है। अगले वीडियो में हम इस विषय पर और गहराई से जानकारी देंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे नए वीडियो को भी देख सकें। धन्यवाद।